Madhya Pradesh लोक सेवा आयोग की राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस रविवार को दो शिफ्ट में हो रही है। पहला पेपर सामान्य अध्ययन का सुबह दस बजे से बारह बजे तक हुआ। एग्जाम एक सौ दस पदों के लिए है और इसमें एक दशमलव तिरासी लाख उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं। पेपर हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यमों में होना है। इसके साथ ही वन सेवा परीक्षा भी आज ही हो रही है। पहला पेपर देकर निकल चुके ज्यादातर छात्रों ने कहा कि पेपर सरल रहा। उन्हें उम्मीद है कि वे अच्छे अंकों से पास होंगे। इससे पहले सभी परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थी तय समय पर पहुंचे, जहां चेकिंग के बाद उन्हें एग्जाम हॉल में प्रवेश दिया गया। उनसे जूते मोजे उतरवाए गए। लड़कियों से कान की बाली, हाथ के कंगन, चूड़ी, जबकि लड़कों से हाथ का कलावा भी निकलवाया गया है। कई जगह अभ्यर्थी एक मिनट भी लेट हुए तो उन्हें एंट्री नहीं मिली। दूसरा पेपर सामान्य अभिरुचि परीक्षण का है। यह दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट से चार बजकर पंद्रह मिनट तक होगा। परीक्षा की मॉनिटरिंग और शंका समाधान के लिए प्रदेश भर में सत्ताईस सीनियर रिटायर्ड अधिकारियों को ऑब्जर्वर बनाया गया है। M P P S C paper leak की आशंका पर सी एम डॉक्टर मोहन यादव बोले, सरकार कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगी, कानून व्यवस्था का पालन किया जाएगा। लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा रविवार को हो रही है। सघन चेकिंग के बाद परीक्षार्थियों को परीक्षा कक्ष में प्रवेश दिया गया। M P P S C की परीक्षा रीवा के बारह और मऊगंज के एक परीक्षा केंद्र में हो रही है। परीक्षा केंद्रों में सुबह नौ बजे से ही परीक्षार्थियों की लंबी लाइन लग गई। रीवा और मऊगंज को मिलाकर इस बार छह हजार से अधिक बच्चे M P P S C की परीक्षा दे रहे हैं। परीक्षा दो पालियों में सुबह दस बजे से बारह बजे तक और दोपहर ढाई से शाम चार बजकर पंद्रह मिनट तक आयोजित की जा रही है। इधर परीक्षार्थियों को परीक्षा कक्ष में चेहरा ढककर और मोजे जूते पहनकर प्रवेश नहीं दिया गया। पेंसिल, रबर, वाइटनर, घड़ी, हाथ में पहनने वाले बैंड, बेल्ट, धूप में पहनने वाले चश्मा तथा बालों को बांधने वाले क्लचर का उपयोग भी कक्ष के भीतर वर्जित रखा गया। रीवा में कुल पाँच हजार छह सौ बावन परीक्षार्थी हैं, जबकि मऊगंज में परीक्षार्थियों की संख्या पाँच सौ बीस है। लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के लिए Shravan Kumari school, Saraswati school, Lalanagar, T R S college, Saraswati school, Jain road समेत सभी परीक्षा केंद्रों में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था नजर आई। इधर शहर के बारह केंद्रों में चल रही परीक्षा को देखते हुए पुलिस ने सक्रियता बढ़ा दी है। परीक्षा शुरू होने के दस मिनट पहले पुलिस और परीक्षा केंद्र के कर्मचारियों के द्वारा अभिभावकों को परिसर से बाहर कर दिया गया। एडिशनल एस पी विवेक लाल ने बताया कि सभी परीक्षा केंद्रों में सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद की गई है। पुलिस ने परीक्षा केंद्रों के आसपास पेट्रोलिंग बढ़ा दी है। परीक्षा को ध्यान में रखते हुए चेकिंग भी तेज कर दी है। किसी भी स्थिति से निपटने के लिए पुलिस की पूरी तैयारी है।